आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, यहाँ प्रश्न है कि वेद अपने घर से 600 किलोमीटर की दूरी का कुछ हिस्सा रेल तथा द्वारा तथा कुछ हिस्सा कार द्वारा तय करता है। यदि वह 120 किलोमीटर की दूरी रेल से तथा शेष दूरी कार से तय करे तो उसे आठ घंटे लगते हैं, जबकि 200 किलोमीटर रेल द्वारा तथा शेष दूरी कार द्वारा तय करे तो उसे पहले की तुलना में 20 मिनट अधिक समय लगता है। तो रेल तथा कार की अलग अलग चालें ज्ञात कीजिए। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, पहले मान लेते हैं कि रेल और कार की चालें हम मान के चलते हैं कि रेल की जो चाल है वो हम मान लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और कार की जो चाल है वो हम मान लेते हैं वाई किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, तो यहाँ पे हमने दोनों की अलग अलग चालें मान ली, ठीक। अब देखते हैं यहाँ पे स्थिति एक लेके चलते हैं यहाँ पे हम। तो यहाँ पे लिखेंगे कि स्थिति एक में देखिए तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, हमें बोल रहा है कि जब वो 120 किलोमीटर की दूरी रेल तथा शेष दूरी जो कार से तय करे तो उसे आठ घंटे समय लगता है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए स्थिति एक में चलिए इस प्रश्न को हल करें तो यहाँ पे लिखेंगे जब उसे 120 किलोमीटर की दूरी रे, रेल द्वारा तय करता है तो कार की जो दूरी हो जाएगी, कार द्वारा की गई दूरी, तो वो क्या हो जाएगी, यहाँ से लिखेंगे कि कार द्वारा कार द्वारा की गई दूरी ये क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारी 600 माइनस 120, ये होगा, ठीक। तो ये कितना आ गया, ये आ गया हमारा 480 किलोमीटर, ये आ गया, ठीक। अब देखिए रेल द्वारा तय की गई दूरी 120 किलोमीटर है और तय करने में लगा समय क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर हम समय निकालें कि रेल का, तो यहाँ से हमारा देखिए समय क्या हो जाएगा, से लगा समय जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा 120 हमारा क्या है, ये हमारी दूरी है और यहाँ पे x हमारा क्या है, चाल, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, समय जो हो जाएगा दूरी बटा चाल होता है, तो ये हो जाएगा, ठीक। ये हम इसको घंटे में लिख देते हैं, ठीक। अब उसी तरह से हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए इसी प्रकार हम क्या करेंगे कि कार द्वारा तय की गई जो 480 किलोमीटर हमने निकाला उसमें जो लगा समय वो निकालेंगे। तो यहाँ से देखिए कार से लगा समय अगर ये निकाले तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 480 बटा वाई घंटे, ये हो जाएँगे हमारे, ठीक। चलिए इसको आगे हल करते हैं। अब देखिए हमें क्या बोल रहा है कि दोनों में जो समय है वो कितना लग रहा है, आठ घंटे। तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे हम 120 बटा एक्स जोड़ 480 बटा वाई बराबर आठ। देखिए क्यों यहाँ पे क्या बोल रहा है कि दोनों में जो तय करने का समय है उसे आठ घंटे लगते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आठ हो जाएगा, ठीक। अब इसको देखिए, इसको हल करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको हम हल करेंगे तो यहाँ से हम आठ ले लेते हैं दोनों में से कॉमन तो ये हो जाएगा पंद्रह बटा एक्स और यहाँ से आ जाएगा साठ बटा वाई, ये हो जाएगा बराबर आठ। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, आठ से हमारा आठ जाएगा तो यहाँ से हो जाएगा पंद्रह बटा एक्स जोड़ साठ वाई बटा वाई बराबर एक, ये हो जाएगा। इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक हम, ठीक। अब चलते हैं स्थिति दो में, ये हमारा स्थिति पहला का हमने हल कर लिया, अब स्थिति दो में चलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है प्रश्न में, बोला है कि जबकि वो 200 किलोमीटर रेल द्वारा तथा जो शेष दूरी है वो कार द्वारा तय करता है तो उसे पहले की तुलना में 20 मिनट अधिक समय लगता है। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जब वो 200 किलोमीटर की दूरी रेल द्वारा तथा शेष जो है वो कार द्वारा तय करता है तो कार द्वारा तय की गई दूरी क्या हो जाएगी, यहाँ पे लिखेंगे कार द्वारा तय की गई दूरी, तो ये क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी 600 माइनस दो सौ, तो ये हो जाएगा 600 माइनस दो सौ, तो ये हो जाएगा हमारा 400 किलोमीटर, ये हो जाएगा, ठीक। अब देखिए इसको हल आगे हल करें तो यहाँ पे लिखेंगे कि रेल द्वारा 200 किलोमीटर की दूरी तय करने में हमारा समय कितना लगता है वो निकालते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे कि रेल से लगा समय, तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारी दूरी कितनी थी, हमारी दूरी थी 200 और बटा जो हमारा ये क्या चाल था, तो ये हो जाएगा 200 बटा एक्स, ये हो जाएगा हमारे घंटे, ठीक, क्योंकि ये समय निकला। उसी तरह से अगर हम निकाले कार से लगा समय, तो ये हो जाएगा कार से लगा समय, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये 400 है तो 400 बटा एक्स हो जाएगा, ये घंटे हो जाएँगे, ठीक। अब यहाँ पे हमें क्या बोला है कि पहले की तुलना में हमें आठ जो 20 मिनट है ज़्यादा समय लगता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे समीकरण लिखेंगे कि 200 बटा एक्स जोड़ 400 बटा एक्स, सॉरी ये हमारा वाई होगा यहाँ पे, कि वाई है ना, क्योंकि कार की जो चाल है वो हमारा वाई है, तो ये हो जाएगा वाई, ठीक। और यहाँ पे भी ये हमारा क्या होगा, ये हमारा वाई होगा, ठीक। ये लिखेंगे बराबर क्या हो जाएगा, बोल रहा है कि हमारा 20 मिनट ज़्यादा लगता तो पहले 8 घंटे लगते थे, तो इसको क्या लिखेंगे, देखिए ये 8 घंटे पहले लगते थे हमारा और इसमें से 20 जो मिनट है वो जुट जाएगा। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे, इसको हम लिख सकते हैं आठ सहित एक बटा तीन, इसको लिख सकते हैं हम, क्योंकि ये इसको कैसे लिखेंगे, ये देखिए ये हो जाएगा आठ घंटे और प्लस बीस मिनट, इसको कैसे लिखेंगे, ये हो जाएगा आठ सहित बीस बटा साठ हो जाएगा हमारा, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो ये हमारे घंटे में आ जाएगा, ठीक। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ सहित एक बटा तीन के बराबर, ठीक, ये हो जाएगा। तो इसको बस हमें हल करना है, तो इसको लिखेंगे क्या, देखिए इसमें से हम 25 को बाहर ले लेते हैं कॉमन, तो ये हो जाएगा क्या हमारा आठ बटा एक्स, यहाँ से आ जाएगा सोलह बटा वाई बराबर, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं पच्चीस बटा तीन, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पच्चीस से ये पच्चीस कटेगा हमारा, यहाँ से मान आ जाएगा आठ बटा एक्स जोड़ सोलह बटा वाई बराबर एक बटा तीन, ये आएगा, ठीक। तो चलिए इसको बस हल करना है हमको।
तो यहाँ से आ जाएगा, देखिए तीन को हम इधर लेके आते हैं गुना में तो ये हो जाएगा चौबीस बटा एक्स जोड़, यहाँ से भी इसको क्या तीन सौ गुना कर तो ये हो जाएगा अड़तालीस बटा वाई अब बराबर एक। इसको मान लेते हैं समीकरण दो अब हम, ठीक। अब क्या करते हैं, समीकरण जो एक है, देखेंगे यहाँ पे समीकरण एक ब समीकरण दो में हम देखिए यहाँ पे क्या है, एक बटा एक्स और यहाँ पे भी यहाँ पे है समीकरण एक में देखें तो हमारा क्या है, समीकरण में भी एक बटा एक्स और एक बटा बाई है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि एक बटा एक्स को हम u मान लेते हैं और एक बटा y को हम v मान लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए समीकरण में रखेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो चलिए इसको हल करते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे क्या हमारा ही हो जाएगा समीकरण एक दो पंद्रह you plus ये साठ भी बराबर एक हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे समीकरण दो लिखे तो ये हो जाएगा चौबीस भी चौबीस यू होगा यहाँ पे, ठीक। ये हो जाएगा हमारा चौबीस you plus ये हो जाएगा हमारा अड़तालीस भी बराबर ये हो जाएगा एक, ये होगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या करते हैं कि हमारा समीकरण एक है, ये समीकरण दो है ना, इसको समीकरण एक है, ये समीकरण दो है, तो इसमें क्या करते हैं, इसको हम आठ से गुना करते हैं और इसको हम पाँच से गुना करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ बीस हमारा, ठीक, you plus इसको भी हम आठ से गुना करेंगे तो हो जाएगा चार सौ अस्सी बराबर आठ, ठीक। और यहाँ से हो जाएगा एक सौ बीस you plus ये कितना हो जाएगा, ये यहाँ पे भी हमारा है, ठीक, ये हो जाएगा हमारा दो सौ चालीस भी बराबर पाँच, ठीक। हमने ऐसा क्यों किया कि हमने u जो है हमारा u का जो उसको हमने बराबर करने के लिए, ठीक। अब यहाँ से क्या कीजिए, यहाँ पे हम करते हैं कि इसको हम माइनस कर देते हैं, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा कट जाएगा, यहाँ से क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ चालीस भी बराबर तीन, तो भी का मान आ जाएगा तीन बटा दो सौ चालीस, ये हो जाएगा, ठीक। तो भी का मान यहाँ से क्या आ गया, एक बटा अस्सी आ गया यहाँ से भी का मान। अब इस भी का जो हमारा मान आया है उसको हम इस समीकरण एक में रखेंगे, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पंद्रह यू बराबर साठ गुना एक सौ अस्सी, ये हो जाएगा एक बटा अस्सी बराबर एक, ये होगा, ठीक। तो यहाँ से क्या होगा, बीस से ये तीन बार में और ये हमारा चार बार में, तो ये हो जाएगा पंद्रह यू बराबर ये क्या हो जाएगा, एक माइनस तीन बटा चार, ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगा पंद्रह यू बराबर चार माइनस तीन बटा चार, ये होगा, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक बटा चार, तो u बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा साठ हो जाएगा हमारा, ठीक। अब देखिए u और v का मान निकल गया। अब हम देखते हैं u हमने क्या माना था, u हमने माना था क्या, x बराबर हमने क्या यहाँ पे माना था, एक बटा एक्स जो था हमारा, देखिए यहाँ पे हमने माना था कि एक बटा एक्स को हमने u माना था, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक बटा एक्स को हमने u माना था, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, x का जो मान आ जाएगा यहाँ से साठ आ जाएगा और यहाँ से y का जो मान आ जाएगा वो हमारा अस्सी आ जाएगा, ठीक। और x y क्या था हमारी, जो ये x था हमारा रेल की चाल और ये हमें y था कार की चाल। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे कि रेल की जो चाल हो जाएगी, रेल की चाल वो हो जाएगी 60 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक। और उसी तरह से हम लिख लेंगे कार की चाल, यहाँ से कार की चाल वो हो जाएगा मेरा 80 किलोमीटर प्रति घंटा। यही हमें निकालना था इस प्रश्न में दोस्तों। तो आशा करती है प्रश्न आपको समझ में आया हो। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।